नशा एक ऐसी बुराई है जो हमारे समूल जीवन को नष्ट कर देती है। नशे की लत से पीड़ित व्यक्ति परिवार के साथ समाज पर बोझ बन जाता है। युवा पीढ़ी सबसे ज्यादा नशे की लत से पीड़ित है। आज के दौर में नशा फैशन बन गया है। ये व्यसन नहीं करने के हमारे सामने कई व्यवहारिक आधार है, जिनका हमें अलग अलग विश्लेषण करना होगा। स्वास्थ्य के आधार पर सभी तरह के व्यसन स्वास्थ्य के लिए अत्यधिक हानिकारक होते हैं। ये मानव शरीर के कई अंगों पर बुरा प्रभाव डालते हैं। धन की उपयोगिता के आधार पर व्यसनी व्यक्ति अपनी बड़ी धनराशि इन व्यसनों पर खर्च करता है, जबकि उसको जीवन में इनसे कोई उपयोगिता नहीं मिलती है, इसलिए इन पर किया गया खर्च धन की बर्बादी होती है। व्यक्ति की मनोदशा के आधार पर व्यसनी व्यक्ति की मनोदशा एक गुलाम की तरह हो जाती है। घर परिवार के आधार पर नशे में व्यक्ति उग्र स्वभाव का हो जाता है और उसे अपना होश भी नहीं रहता, जिसके कारण परिवार के सदस्यों से बात बिना बात झगड़ा, गाली गलौज। व्यक्ति की नैतिकता के आधार पर नैतिक पतन का प्रमुख कारण। जो काम व्यसनी अपने सामान्य होश हवास में नहीं करता सकता है या करने से पहले दो बार सोचता है, वही काम वह नशे में कर बैठता है। नशे से कैसे दूर रहे? एक सबसे पहले व्यक्ति को नशे के उपरोक्त दुष्परिणाम तथा इसकी अनुपयोगिता को अच्छी तरह समझना चाहिए, क्योंकि तभी व्यक्ति के मन में इससे छुटकारा पाने की पक्की इच्छा आती है और एक बार मन में पक्की इच्छा आ जाने के बाद नशे से छुटकारा पाने की शुरुआत हो जाती है। दो, अपने आसपास या समाज में नशे के कारण व्यक्तियों के जीवन में आए पतन के बारे में जाने तथा समझें और यहाँ तक कि मारपीट भी कर बैठता है। तीन, यदि नशा एकदम से नहीं छोड़ सकते तो इसकी प्रतिदिन की संख्या प्रयास करके कम करने की कोशिश करें। चार, ऐसे यार दोस्तों तथा संगति से स्वयं को दूर रखें जो आपके नशा छोड़ने की कोशिश में बाधक बन रहे हो। पाँच, नशे की तलब होने पर इसके दुष्परिणाम तथा अनुपयोगिता के बारे में सोचने लगे। छह, नशे के हानि रहित विकल्पों को चुने, जैसे शराब के विकल्प के रूप में जूस, तंबाकू व गुटखे के विकल्प के रूप में सौंफ इत्यादि तथा जब भी नशे की तलब हो इनका उपयोग करें।